हाँ, तो आज मैं solid state चैप्टर चालू कर रहा हूँ। एक्चुअली कुछ बच्चों का डिमांड था कि एनसीईआरटी के फर्स्ट चैप्टर solid state है, तो उसको सर आप थोड़ा पहले बता दीजिए। एक्चुअली सॉल्यूशन चैप्टर हमने स्टार्ट किया था और सॉल्यूशन चैप्टर में हमने बहुत सारी टॉपिक्स पढ़ाई। 15 क्लास अभी तक हम ले चुके हैं, अभी बाकी और 15 क्लास उसमें बाकी है, उसको भी मैं बताऊंगा। बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो सॉल्यूशन चैप्टर में आगे फर्दर होगा, जैसे हेनरी लॉ है, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज हैं, osmotic pressure, osmosis, elevation in boiling point, depression in freezing point, relative lowering in vapour pressure, abnormal colligative properties. तो ये सारी प्रॉपर्टीज हैं, बैबोज लॉ, तो ये सब प्रॉपर्टीज हैं जो आगे हम लोग सॉल्यूशन चैप्टर में फर्दर फिर पढ़ेंगे। आप ध्यान रखोगे, हम लोग आगे सॉल्यूशन चैप्टर में अभी और हम लोगों को लगभग 15 क्लास देखना है। सारे न्यूमेरिकल वगैरह मिलाकर सारे न्यूमेरिकल्स देखेंगे। अभी बहुत सारे न्यूमेरिकल हम लोग देख चुके हैं, जैसे आरसीएम में 28 नंबर क्वेश्चन न्यूमेरिकल तक हम लोग लगभग पढ़ चुके हैं। आगे अभी और उसमें पढ़ेंगे, लेकिन आप लोगों को पहले अब solid state की भी जानकारी दे दें, क्योंकि बच्चों का ये भी डिमांड था कि सर आप solid state सबसे बढ़िया पढ़ाते हैं, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, बहुत सारी चीज़ें उसमें बताते हैं अजूबा, जो कि बच्चों के दिमाग से भी ऊपर रहता है, beyond of the imagination of the students. वो सारी चीज़ें आप दिखाकर और समझाते हैं, प्रैक्टिकली बताते हैं, तो इसलिए सर आप उसको भी हिट करें, उसको भी बताएं। तो इस डिमांड के चलते हमने सोचा कि अब solid state भी बच्चों को कुछ बता देते हैं पहले, और solid state कुछ आप लोग जान लीजिए, तब फर्दर solid state के बाद सॉल्यूशन चैप्टर के बाकी जो टॉपिक्स हैं उन टॉपिकों पर भी हम लोग फोकस करेंगे और हम बताएंगे, और बीच-बीच में उसको भी अपलोड करते रहेंगे। अभी फ़िलहाल आप लोग solid state के ये जो टॉपिक है इसको देखिए और कंसेप्चुअली इसको समझिए। देखिए solid state चैप्टर चूँकि थ्री डी है, थ्री डायमेंशनल है, और थ्री डायमेंशनल चीज़ों को जब तक आप इमेजिन नहीं करोगे, आपके पास खुद का अपना जो है इमेजिनेशन नहीं होगा। तो स्पेस में आपको इमेजिन करना है, बोर्ड में नहीं। Not in two dimension, you are going to study in three dimension. तो आप थ्री डायमेंशन में स्टडी करने जा रहे हो और थ्री डायमेंशन की स्टडी में इमेजिनेशन पावर का बहुत बड़ा रोल होता है। इसलिए मोस्ट ऑफ द टीचर इसमें फेल कर जाते हैं, क्योंकि बच्चों को उस थिंकिंग के हॉरिजन तक पहुंचाने में वो सफल नहीं हो पाते जिससे कि बच्चे वो थ्री डायमेंशन में सोच सकें, इमेजिन कर सकें, अपना दिमाग लगा सकें। तो जो बच्चे बहुत तेज हैं, जिनका गॉड गिफ्टेड इमेजिनेशन पावर ठीक है, तो उनको आउटलाइन दे दिया जाता है तो वो इमेजिन कर लेते हैं। लेकिन सारे बच्चे नहीं कर पाते, एवरेज बच्चे इमेजिन नहीं कर पाते। उनको कॉन्सेप्ट देना होगा कि वो भी इमेजिन कर पाएँ, एवरेज बच्चे भी इमेजिन कर पाएँ, साधारण बच्चे भी इमेजिन कर पाएँ। इसके लिए हमने जो है विशेष तरीका हम लगाते रहते हैं जिससे कि आपको इमेजिन करने की कैपेसिटी आ जाएगी। मैं वो डेवलप कर दूंगा यहीं क्लास में कि आप सोच सकोगे कि हाँ ये हुआ तो कैसे हुआ। सिर्फ किताब का नॉलेज किताब तक नहीं, आपके दिमाग तक आएगा। और वो बुक का नॉलेज जो है आपके जब दिमाग तक आए तब वो आपका है। बुक का नॉलेज जब बुक तक ही रहता है तब तक वो आपका नहीं है, वो रटना पड़ता है, याद करना पड़ता है। और जब आपके माइंड तक आ जाएगा तब वो आप समझ चुके रहते हैं, वो आपका हो जाता है और आप उस पर कुछ कर सकते हो। तो इसलिए solid state में इमेजिनेशन पार्ट हम जो है शुरू करेंगे। अभी तो बेसिक चीज़ बता रहे हैं और जो है इसके बाद जो है हम आपको इमेजिनेशन पार्ट भी दिखाते चलेंगे। सबसे पहले तो आप सॉलिड में ये जानो कि सॉलिड के लेक्चर नंबर वन मैं बता रहा हूँ, इसमें सॉलिड दो तरह के होते हैं। मेनली सॉलिड जो है दो तरह के होते हैं। एक कहलाता है, एक सॉलिड crystalline solid कहलाता है, यानी कि ट्रू सॉलिड कहलाता है, यानी रियल सॉलिड कहलाता है। जैसे रॉक सॉल्ट, सेंधा नमक का पत्थर देखे हो, वो जो है ट्रू सॉलिड है, ट्रू सॉलिड है।
तो जो है ये ट्रू सॉलिड, crystalline solid या ट्रू सॉलिड कहलाता है। और कुछ होते हैं स्यूडो सॉलिड। स्यूडो सॉलिड मतलब फॉल्स सॉलिड। फॉल्स सॉलिड उनको amorphous सॉलिड भी कहते हैं। देखने में, छूने में, पकड़ने में सॉलिड जैसा ही एहसास देते हैं, कड़ा ही होते हैं, मगर उन सॉलिडों की प्रॉपर्टीज कुछ अलग होती है, उनका अरेंजमेंट कुछ अलग होता है, इसलिए उन्हें हम लोग स्यूडो सॉलिड या फॉल्स सॉलिड कहते हैं। जैसे अब ये भी सॉलिड है, देखिए सॉलिड तो ये भी है, ये आप देख लो, सॉलिड लग रहा होगा आपको, सॉलिड है ना, सॉलिड दिख रहा है ना, तो है तो सॉलिड। देखिए मैं दबा रहा हूं, अभी नहीं दब रहा, तो ये सॉलिड है, लेकिन फिर भी ये सॉलिड है। ये देखिए ये मुड़ गया, ये देखिए ये मुड़ गया, ये देखिए ये मुड़ सकता है। तो ये जो है फॉल्स सॉलिड है, ये जो है फॉल्स सॉलिड है, ये स्यूडो सॉलिड है, ये amorphous सॉलिड है। जैसे ये रबर, ये रबर है, उसी तरह प्लास्टिक, प्लास्टिक भी जो है कैसा सॉलिड होता है, amorphous सॉलिड होता है, फॉल्स सॉलिड होता है, स्यूडो सॉलिड होता है। लेकिन वहीं पर रॉक सॉल्ट हो गया, आइस हो गया, पत्थर हो गए, ये सब ट्रू सॉलिड हैं। ये सब जो हैं, जो ओर्स हैं, वो जो है crystalline solid हैं। जैसे ये भी सॉलिड है, अंदर का ये जो अरेंजमेंट इसका है ये भी सॉलिड है, लेकिन ये मुड़ेगा नहीं, ये दबेगा नहीं, इसका स्ट्रक्चर जो पर कोई इफेक्ट नहीं होगा। सॉलिड ये भी है, लेकिन आप जो है किसी भी डायरेक्शन में इसे मोड़ नहीं सकते हो, इसे तोड़ नहीं सकते हो जल्दी। तो इस सॉलिड ये भी है, सॉलिड ये भी अरेंजमेंट सॉलिड है, बट इस सॉलिड को आप जो है क्या नहीं कर सकते हो, इसे मोड़ नहीं सकते हो, इसे किसी भी टेम्परेचर पर जो है आप मेल्ट नहीं करा सकते हो। तो ये सभी कैरेक्टर हैं ट्रू सॉलिड में। ट्रू सॉलिड्स जो होते हैं उनकी ये सब विशेषताएं होती हैं। ट्रू सॉलिड का अरेंजमेंट एकदम डेफिनेट होता है, they are arranged definitely in three dimensional space.
their atoms. जैसे ये सब क्या हैं, ये क्या दिख रहे हैं, ग्रीन बॉल और रेड बॉल क्या दिख रहे हैं, ये एटम्स हैं। तो the arrangement of atoms in three dimensional space is definite and orderly. There is a definite and orderly arrangement of atoms, ions and molecules. तो जब एटमों का, आयनों का या मॉलिक्यूलों का अरेंजमेंट डेफिनिट हो, निश्चित अरेंजमेंट हो, फिक्स अरेंजमेंट हो थ्री डायमेंशनल स्पेस में, तो आप समझ लेना कि ये ट्रू सॉलिड है, ये रियल सॉलिड है, ये ओरिजिनल सॉलिड है, ये असली सॉलिड है, ये crystalline solid है। और इनका अरेंजमेंट डेफिनिट नहीं हो तो ये समझना कि ये amorphous solid है। They do not have any pattern of arrangement of atoms, ions और molecules. Atom and ions और मॉलिक्यूल का कोई डेफिनिट अरेंजमेंट नहीं होता है इसमें। इनका ये नहीं है कि यहाँ है तो वहीं रहेगा। They are not rigid, they are not rigid with their positions, with their place, with their विचार, विद their thinking. Rigid नहीं होते हैं। जैसे आदमी ही लीजिए, कुछ के जो है फ्लेक्सिबल आदमी होते हैं जो अपने विचारों, अपने बातों पर रिजिड नहीं रहते, स्थिर नहीं रहते, तुरंत वो बदल जाते हैं, वो चेंज कर लेते हैं। और कुछ लोग अपने फर्म डिटर्मिनेशन, अपनी सोच पर रिजिड रहते हैं। जैसे कुछ लोग अपने एम्बिशन से, कुछ स्टूडेंट्स आपकी तरह स्टूडेंट जो होते हैं, कुछ जो है अपने एम्स के लिए रिजिड रहते हैं, अपने डिसीजन के लिए रिजिड रहते हैं, अपने गोल के लिए कि मुझे IIT करना है, मुझे पीएमटी करना है तो करना है, जब तक मैं कर नहीं लेता तब तक मैं चैन नहीं लूँगा। तो वो अपने डिसीजन पर फर्म है। कुछ लोग हैं कि डिसीजन लिए कि मुझे ये करना है, अगर बाई चांस एक साल नहीं हुआ तो विचार अपना चेंज कर लेते हैं, उसके बाद क्लर्क का तैयारी करने लगते हैं, क्लर्क का प्रिपरेशन करने लगते हैं। क्लर्क में भी एक दो साल नहीं हुआ तो जो है उसके बाद फिर विचार बदल लेते हैं और वो चपरासी का तैयारी करने लगते हैं। तो वही हैं amorphous solid, जो IIT से क्लर्क और क्लर्क से चपरासी की तैयारी करने लगते हैं, उनको कहते हैं amorphous solid और स्यूडो सॉलिड।
और जो फर्म डिटर्मिनेशन के साथ कि मुझे ये करना है तो करना है, जब तक कर नहीं लेता तब तक चैन नहीं लेते हैं, सांस नहीं लेते हैं, उन्हें हम कहते हैं crystalline और ट्रू सॉलिड। तो ट्रू सॉलिड ये हैं, इनका डेफिनिट होता है अरेंजमेंट, इनका अरेंजमेंट डेफिनिट होता है, निश्चित होता है, और amorphous का अरेंजमेंट डेफिनिट नहीं होता है। ये सॉलिड शार्प मेल्टिंग पॉइंट रखते हैं, एकदम एक मेल्टिंग पॉइंट होता है, एक खास टेम्परेचर पर ये पिघल के लिक्विड हो जाते हैं। इनके बारे में पूछा जाए कि इनका मेल्टिंग पॉइंट क्या है तो आप बता सकते हो, आप कह सकते हो कि इनका मेल्टिंग पॉइंट ये है सर, लेकिन इनका मेल्टिंग पॉइंट शार्प नहीं होता है। They do not have any sharp melting point, they do not change into liquid abruptly. ये अचानक लिक्विड नहीं बनते हैं, ये अचानक एक टेम्परेचर पर लिक्विड बन जाएंगे। crystalline solid जो हैं अचानक एक टेम्परेचर पर लिक्विड बन जाते हैं, तुरंत चेंज कर लेते हैं अपने स्टेट को, सॉलिड से सीधे लिक्विड में चेंज कर लेते हैं। लेकिन ये जो हैं सॉलिड से अचानक लिक्विड में चेंज नहीं करते, नहीं कर पाते, ये बहुत मुश्किल से जो है चेंज करते हैं। एक्चुअली ये सॉलिड amorphous solid क्या होगा कि इन्हें गर्म करोगे तो पहले थोड़ा मुलायम होगा, जैसे इसे ही ले लो, ये इरेजर है, ये रबड़ है, इसे गर्म करोगे तो पहले थोड़ा सा क्या होगा, थोड़ा सा ढीला होगा, थोड़ा और इसलिए इसमें जो है लोच आ जाएगी, और गर्म करोगे और लोच आ जाएगी, और करोगे और लोच आएगी, और धीरे धीरे ये फॉर्म चेंज करता है। ये अचानक लिक्विड नहीं बनेगा, धीरे धीरे मुलायम होगा, और मुलायम और मुलायम और मुलायम और मुलायम, मुलायम होते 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 होते, तो मान लीजिए टेन डिग्री पे किए तो थोड़ा मुलायम, ट्वेंटी डिग्री पे मुलायम और ज़्यादा, थर्टी डिग्री पे और, फिफ्टी डिग्री पे और, सेवेंटी डिग्री पर एकदम लिक्विड हो गया। तो आप कब कहोगे कि लिक्विड हुआ, टेन डिग्री पे कि सेवेंटी डिग्री पे? तो धीरे धीरे जो है सेमी लिक्विड होते चला जाता है, इसलिए इन्हें सुपर कूल्ड लिक्विड भी कहते हैं। अंदर में लिक्विड जैसा अरेंजमेंट होता है, अंदर में गैस जैसा अरेंजमेंट होता है, इनके फ्लूइड का अरेंजमेंट होता है अंदर में, किसी का जो है डेफिनिट जगह नहीं होती है।
डेफिनिट जो है प्रॉपर्टीज नहीं होती हैं। तो इसलिए जो है ये सुपर कूल्ड लिक्विड भी कहे जाते हैं। इन्हें जो है हम लोग false liquid, false solids, amorphous solid या सुपर कूल्ड लिक्विड भी कहते हैं। प्लास्टिक को कहते हैं, ग्लास को कहते हैं। ग्लास भी जो है आपको सुपर कूल्ड लिक्विड या फॉल्स लिक्विड या स्यूडो स्यूडो सॉलिड या amorphous सॉलिड कहलाता है। उसी तरह से आप जो है इनकी विशेष प्रॉपर्टी आपने देखा। अब जो है आप देखो ये anisotropic होते हैं, इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज जो है ना are different in different directions. इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज जो है डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट होती है। अलग अलग दिशा में जाइएगा फिजिकल प्रॉपर्टी डिफर करेगी। फिजिकल anisotropic इसका कैरेक्टर को कहते हैं, जिनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज सॉलिड में अरेंजमेंट में डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट हो उसे हम लोग कहते हैं anisotropic. एक्चुअली ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा इसलिए है कि ये जो है, जैसे कि फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या क्या हुई ये बताओ पहले। फिजिकल प्रॉपर्टीज हो गई refractive index, coefficient of thermal expansion, ठीक है। तो ये सब फिजिकल प्रॉपर्टीज हो गई। फिजिकल प्रॉपर्टीज जो है कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन हुई, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हुआ, तो ये सब अगर डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट होती है, जैसे कि सिल्वर आयोडाइड है, सिल्वर आयोडाइड AgI, AgI ये ट्रू सॉलिड है, ये crystalline solid होता है। इसके AgI के एक डायरेक्शन में कोफिशिएंट ऑफ थर्मल एक्सपेंशन देख चेक करोगे तो एक डायरेक्शन में इसका मिलेगा पॉजिटिव, तो दूसरे डायरेक्शन में मिलेगा निगेटिव। तो बताओ physical properties different in different direction. एक डायरेक्शन में पॉजिटिव मिलता है तो दूसरे डायरेक्शन में निगेटिव हो जाती हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज। तो इसे कहते हैं anisotropic, इसे कहते हैं हम लोग crystalline solid का प्रॉपर्टीज। तो crystalline solid में anisotropic प्रॉपर्टीज होती है, जबकि amorphous सॉलिड में ये ये amorphous solid isotropic होते हैं। इनकी physical properties are same in all directions. इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज जो है सारे डायरेक्शनों में सेम ही होती है, इसीलिए तो मुड़ जाते हैं। इधर भी मुड़ने की कैपेसिटी है तो इधर भी है, सभी डायरेक्शन में इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज जो हैं सेम होती हैं। isotropic होते हैं, isotropic होते हैं, इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज जो है सेम होती है सभी डायरेक्शन।
इसी तरह से crystalline solid या ट्रू सॉलिड जो होते हैं बहुत सारे सिमेट्री रखते हैं, इनमें सिमेट्रीज होती हैं। इसमें आपको सेंटर ऑफ सिमेट्री होती है, प्लेन ऑफ सिमेट्री होती है, एक्सिस ऑफ सिमेट्री होती है, लेकिन इनमें कोई सिमेट्री नहीं होती है, सिमेट्रिसिटी इसमें रहती ही नहीं है। जैसे हम सारी सिमेट्रियों को आपको डिस्कस करेंगे, ये सब सिमेट्री डिस्कस होंगे। इनका शेप होता है, या तो ये क्यूबिकल होंगे, हेक्सागोनल होंगे। देखिए ये हेक्सागोनल है, crystalline solid हेक्सागोनल है, छः फेस हैं। देखिए first face, second face, third, ये देखिए फर्स्ट फेस यहाँ आपके सामने, ये first face, second face, third, four, five, six, six face है। ये हेक्सागोनल अरेंजमेंट है जिसमें सिक्स फेस होगा। हेक्सागोन, हेक्सा मतलब क्या होता है? हेक्सा मतलब बाबू, हेक्सा मतलब सिक्स, तो ये हेक्सागोनल अरेंजमेंट है। देखिए ये देखिए one two three four five six, hexagonal arrangement. तो ये हेक्सागोनल सॉलिड है, ये हेक्सागोनल है। ये कैसा है? हेक्सागोनल। ये है आपका क्यूबिकल। ये अरेंजमेंट कैसा है? क्यूबिकल अरेंजमेंट। ये क्यूबिकल अरेंजमेंट क्यूब टाइप का है। इसी तरह रोम्बिक होगा, रोम्बोहेड्रल होगा, मोनोक्लिनिक होगा, ट्राइक्लिनिक होगा, तो कई तरह के टेट्रागोनल होगा, कई तरह के सॉलिड, crystalline solid के स्ट्रक्चर होते हैं, उसके यूनिट सेल होती हैं, कई तरह की होती हैं। उन सारे तरह की यूनिट सेलों में हम लोग जाके डुबकी लगाएंगे, और जब तक आप डुबकी नहीं लगाओगे भीतर कैसे पहुंच पाओगे? वो, वो येलो वाला जो नज़र आ रहा है ना, वहाँ कैसे पहुंच पाओगे? जब तक डुबकी नहीं लगाओगे भीतर पहुंच नहीं पाओगे। इसलिए डुबकी लगाना जरूरी है। अब देखिए भैया, देख लो, इसमें तुम्हें कुछ दिख रहा होगा, आप देखो इसमें दिख रहा होगा कुछ, अंदर में कुछ दिख रहा है, हाँ कुछ दिख रहा है, दिख रहा है ना? हाँ, वो अंदर वाला जो पोजीशन है, अंदर में जो तुम्हें येलो बॉल दिख रहा है, येलो एटम दिख रहा है, जो येलो कलर का एटम है अंदर में, उस एटम को हम लोग कहते हैं, जिस जगह पर है उस जगह का नाम है सेंटर ऑफ सिमेट्री।
उसी जगह को कहते हैं सेंटर ऑफ सिमेट्री कहते हैं। अगर उससे नहीं समझे तो आप इससे समझ जाओगे। देखो ये भी एक तरह का अरेंजमेंट है। इसमें जो है देख लो, रोम्बोहेड्रल टाइप का है। इसमें आप सेंटर ऑफ सिमेट्री देखो, ये जो बॉल है इसमें जो एटम है बीच में, बीच में ये तो साफ दिख रहा होगा आपको, दिख रहा है ना? ये जो है दिख रहा है आपको एटम बीच में, जो बीच में एटम दिख रहा है, तेरे मेरे बीच में नहीं, इस लैटिस के बीच में जो एटम दिख रहा है वो एटम, वो एटम किस जगह पर है? वो एटम सेंटर ऑफ सिमेट्री पर है। वो एटम सेंटर ऑफ सिमेट्री पर है, उसी को कहते हैं सेंटर ऑफ सिमेट्री। और जो है आप फर्दर पढ़ाई करोगे तो मैं और चीज़ें बताऊंगा। अभी जो है अगले क्लासों में मैं plane of symmetry, axis of symmetry का भी एक्सप्लेनेशन करूंगा। प्लेन ऑफ सिमेट्री क्या है, प्लेन ऑफ सिमेट्री कैसे बनती है। तो प्लेन ऑफ सिमेट्री बाबू इतना आसान नहीं है, इसे हम लोगों को प्लेन ऑफ सिमेट्री जो है ये ऐसे दिखा के किया नहीं जा सकता, उसमें एकदम प्रैक्टिकल करना पड़ेगा। तो आपको लेक्चर नंबर टू में हम जो है प्लेन ऑफ सिमेट्री बना के दिखाएंगे कि प्लेन ऑफ सिमेट्री कैसे होगी, कैसे बनेगी। लेक्चर नंबर टू या थ्री में जिसमें आ जाए तो ये प्लेन ऑफ सिमेट्री देखोगे और समझोगे। और एक्सिस ऑफ सिमेट्री भी, एक्सिस ऑफ सिमेट्री और इमेजिन करना पड़ता है, वो लंबे इमेजिनेशन की चीज़ है, उसे भी तुम इमेजिन कर पाओगे, उसे भी तुम देखोगे, तो उसे हम लोग कहेंगे एक्सिस ऑफ सिमेट्री। और एक्चुअली ट्रू सॉलिड यानी crystalline solid जो हैं आपके, ये कुछ होते हैं, इनका एग्जाम्पल है K C L, N A C L, K N O three. जितने आयनिक कंपाउंड हैं सब ट्रू सॉलिड हैं, जितने आयनिक कंपाउंड हैं सब ट्रू सॉलिड हैं, crystalline solid. और इन्हें तो आप जानते ही हैं, ये फॉल्स सॉलिड है, ये जो है इसका कोई फिक्स अरेंजमेंट होता नहीं है, ये सुपर कूल्ड लिक्विड है। जैसे एग्जाम्पल में है ग्लास, रबर, प्लास्टिक, ये सब सुपर कूल्ड लिक्विड है, कुछ विशेष इसका जो है अरेंजमेंट होता नहीं है, ये स्यूडो सॉलिड है, ये फॉल्स है। तो इस तरह अरेंजमेंट जो है ये होता है। और ये इंट्रोडक्शन हुआ सॉलिड का। इसमें थोड़ा सा हम लोग और देखते हैं इंट्रोडक्शन में।
आप लिख लिए। अब आप देखो anisotropic and isotropic behaviour. Anisotropic and isotropic behaviour क्या है? तो the substance which shows same properties in all direction, सारे डायरेक्शन में जो सेम प्रॉपर्टीज शो करते हैं are said to be isotropic. जो amorphous solid होते हैं, amorphous solid में सारे डायरेक्शन की प्रॉपर्टीज क्या होती हैं? सेम, सभी डायरेक्शन में प्रॉपर्टीज सेम होती हैं, तो उनको हम लोग क्या कहते हैं? isotropic कहते हैं। और वैसे सबस्टांस जिनकी जो है अलग-अलग डायरेक्शन में प्रॉपर्टीज अलग-अलग होती हैं उसे हम लोग anisotropic कहते हैं, anisotropic सॉलिड कहते हैं, anisotropic प्रॉपर्टीज कहते हैं। जैसे crystalline solid और ट्रू सॉलिड में anisotropic होता है और amorphous solid कैसा होता है? isotropic होता है। इसमें सभी डायरेक्शन में प्रॉपर्टीज सेम होती है, सभी डायरेक्शन में, चाहे आप, अ, डायगोनल डायरेक्शन देखें, चाहे आप वर्टिकल डायरेक्शन देखें, चाहे हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन देखें, तो ये सभी डायरेक्शन में इनकी प्रॉपर्टी सेम होती है। किनकी? एमॉर्फस की, स्यूडो सॉलिड की, सभी डायरेक्शन में प्रॉपर्टीज सेम होती हैं, horizontal direction, vertical direction same होती हैं। लेकिन इसमें देखिए हॉरिजेंटल में, हॉरिजेंटल डायरेक्शन में प्रॉपर्टी अलग है, वर्टिकल डायरेक्शन में प्रॉपर्टी अलग है। जैसे आप देखो anisotropic में ए बी, ए बी ये वर्टिकल डायरेक्शन की प्रॉपर्टी है, आप देख रहे हो वर्टिकल डायरेक्शन में ये अरेंजमेंट देख रहे हो ना कैसा है, सभी जो हैं सॉलिड जो डॉट्स हैं, सॉलिड एटम्स हैं, जो ब्लैक एटम्स हैं वो वर्टिकल वाले में सभी में इस एक लाइन में, जैसे ए बी लाइन है, ए बी में देखो जो आइटम्स हैं सभी ब्लैक वाले आइटम्स हैं, जबकि सी डी में आप देख रहे होगे कि ब्लैक एंड वाइट आइटम्स जो है कैसे हैं, अल्टरनेट अरेंज हैं, इनमें अरेंजमेंट अल्टरनेट है। तो इस सी डी डायरेक्शन में अल्टरनेट अरेंजमेंट है, सी डी डायरेक्शन में अल्टरनेट अरेंजमेंट है, जबकि ए बी डायरेक्शन में कंप्लीट अरेंजमेंट है। ए बी डायरेक्शन में आपको देखिएगा कि ब्लैक एटम सब अरेंज हैं, जबकि सी डी डायरेक्शन में ब्लैक के बाद वाइट, वाइट के बाद black, black white, white black, black white, white black, तो ब्लैक वाइट है, ब्लैक एंड वाइट है। सी डी डायरेक्शन में ब्लैक एंड वाइट है एंड ए बी डायरेक्शन में सिर्फ ब्लैक ही ब्लैक है, एवरीथिंग इज ब्लैक। तो दोनों डायरेक्शन में, ए बी डायरेक्शन में अलग है और सी डी डायरेक्शन में अलग है। तो दोनों डायरेक्शन में आप देख रहे हो कि अलग-अलग है। तो इसे isotropic और anisotropic कहते हैं। और दोनों सॉलिड की विशेषता है। Amorphous solid like liquids and gases. Amorphous solid क्या है? सुपर कूल्ड लिक्विड है, लिक्विड ही है, उसको बहुत ज़्यादा कूल्ड हो गया, जैसे यानी कि लिक्विड का जैसा अरेंजमेंट होता है वैसा ही amorphous solid का अरेंजमेंट होता है, जैसा गैस का अरेंजमेंट होता है वैसा ही amorphous solid का अरेंजमेंट होता है। यही उसकी विशेषता है। तो इसीलिए इसका प्रॉपर्टीज isotropic होता है। इसी कारण से इसकी प्रॉपर्टीज क्या होती है? isotropic. और वही जो है anisotropic में, ट्रू सॉलिड में, ट्रू जो solids होते हैं उसमें जो है anisotropic होता है। तो उसमें जो है वो सही में सॉलिड है, वो जो है लिक्विड नहीं है, वो गैस नहीं है, उसका अरेंजमेंट लिक्विड जैसा नहीं है, उसका अरेंजमेंट गैस जैसा नहीं है। तो ये विशेषता है। तो amorphous solid like liquids and gases are said to be isotropic as arrangement of building constituents is random. Arrangement of building the constituents is random and disordered. तो इसीलिए उसे हम लोग amorphous या स्यूडो सॉलिड या सुपर कूल्ड लिक्विड कहते हैं। आप ध्यान रखना, कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि इसे गै ग्लास वगैरह जो है amorphous solid है। Okay, best of luck for second lecture. We will meet again with special things in second lecture and also very very special things in third lecture and उससे भी very very special things in fourth lecture. Okay, now we will meet again with new things.